नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका लाइच एंड फूज में हमारे चैनल का जैसे टैग लाइन है कि प्रोड़क्त का रिवीव, गार्डिनिंग तो गार्डिनिंग में किसी कारण में से आपको नहीं बिखारी हो लेकिन आपसे मैं यहाँ पे आपका प्रोड़क्त का करेंगे इस वाले material का जो material है सूट का तो आप देख रहे होंगे कि फोटो में कैसा दिख रहा है यह जो Amazon पर फोटो है उसकी बात कर रहे हैं और पिर आईए अब देखते हैं जो मैंने लिया है उसमें क्या है तो सबसे पहले रेड़ी material सूट material का हम यहाँ पर unboxing करके आपको दिखा रहे हैं यह देखिए यह कैसा है उसमें केवल पूरे पोटो में अगर आप देखेंगे Amazon के तो केवल सामने में जो print बना है गले का वो दिखाया है और कुछ नहीं दिखाया है यह देखिए नीचे इसके गोटा पट्टी है और ग हागे के साथ सितारे का काम किया हुआ है जो आप देख सकते हैं यह देखे यह दम लास्ट में कुर्ते के नूचे के तरफ आएगा और वह वाला गले के तरफ आएगा यह बहुत सुन्दर लग रहा है जो काम किया हुआ है बहुत ही जादा मतलब पूरे सूट में सबसे बहुत अच्छा है पहने में अच्छा रहेगा लेकिन बस यह है कि सर्दी के मौसम में थोड़ा सा यह दिक्कत करेगा सर्दी में जैसे कपड़े चिपकते हैं यह वह वाला कपड़ा है यह चिपक जाएगा और बाकी तो बहुत अच्छा है इसके गरले पे जो काम किया हुआ है वो आप देखी सकते हैं ये बस का उपर से कपड़े में कड़ाई नहीं कि जाइन और और देखिए ये मुझे बस इसमें एक चीज पसंद नहीं आये ये जो धागे से काम किया हुआ है इसका अगर यह प्लेन रहता तो जादा अच्छा लगता मुझे ऐसा लगता और यह सल्वार का कपड़ा सल्वार का कपड़ा यह एकदम कॉटन है और यह दुपट्टा तो दुपट्टा आप देख रहे हैं दुपट्ट्या बहुत अच्छा है उसका कपड़ा और स बुर्ट्टा प्लेनथ्न है ऐक तरफ एक दम फ्लेवाते ग्लवें नहीं देख् trench अगर रहता यहीं के से muffin और जिंटर छाइंचा dal लेकिन श्रो zor खटका है इसका दुपट्टा एक तरफ दुपट्टे के बॉर्डर बना दिया है एक तरफ जो है इतना पतला सा लगा दिया गया है मतलब जैसे कि आपको दुपट्टा अगर सेट करके लेना है पूरी तरीके से सेट करके लेना है सर पे रखना है तो ये मुझे लगता है उस को मंगा सकते हैं और वैसे अगर आप बिना पिन के दुपट्टा लेते हैं तो मुझे लगता है ये सही नहीं हो रहा है तो मैं बिना पिन के लेती हूँ तो उसके लिए मुझे ये सही नहीं लगा और ये खुरता फिर से आप देख लीजे एक बार देखिए दोनों कलर भी ब कोई बात नहीं आप अराम से इसको खरीच सकते हैं इसका प्राइज मैं आपको डिस्क्रिप्शन में बता दूंगी लिंक भी शेयर कर दूंगी और यह देखिए यह रहा रेडिमेट कुरता तो रेडिमेट कुरता देखिए एमेजॉन पे ऐसे दिखाया गया है आप देख सक पहले मैंने एमेजॉन का वीडियो बनाके डाला है फिर मैं मैंने जो मंगाया उसका डाला है तो यह आईए देखते हैं अब जो हमने मंगाया है इसका कुरता कैसा है तो यह रेडिमेट सूट है तो इसको हम खोलते हैं पैकेट मैंने पहले ही खोल रखा था लेकिन अंदर मैं अभी खोल रही हूँ इसके पहले मैंने नहीं खोला था आपके सामने खोल रही हूँ यह रहा इसका पैजामा यह है सलवार यह रबड़ वाला है जैसे उन्होंनों भी दिखाया है फोटो में और इसमें पॉकिट है एक ही तरफ लेकिन पॉकिट है दोनों तरफ नहीं है एक तरफ पॉकिट है इस तरफ ऐसे ही है यह देखिए लाश में पेला कपड़ा तो बहुत ही सॉफ्ट है इसको ठंडी गर्मी जब पहनना है पहलिए कपड़ा तो सच में बहुत ही अच्छा है इसका और यह देखिए गले पर मीरर वर्क है इसके बहुत सॉफ्ट कपड़ा था आस्तिन देख लीजे आस्तिन पर केवल ऐसे लैस लगा हुआ है और पूरा पूरे में ऐसे ही प्लेन है एक एक फूल पत्ति बना दिया गया है धागे से उनमें केवल प्लेन धागे का काम किया हुआ है गले के पास आपका मीरर वर्क है और हाथ पे लैस लगा हुआ है और कपड़ा बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है दोस्तों काम भी बहुत अच्छा है यह देखिए इहां पर धागे से काम है इसका काम बहुत अच्छा यह खराब नहीं होगा देखिए नीचे से भी इसको सेट किया गया है अब इसका दूपट्टा देखिए इसके दूपट्टे में यह देखिए यह आपको लंबाई में कुछ नहीं लगा हुआ है कोई लैस नहीं है चोडाई में है इसका कपड़ा सूती कपड़ा है दोस्तों यह बहुत चिपा करा है मतलब अगर गर्मी के मौसम में आप इसको पहनते हैं तो बहुत अच्छा है लेकिन ठंडी में भी अच्छा है कुछ लोगों के लिए लेकिन जिनको शीफोन या जोर्जे टीस टाइप का दूपट्टा चाहिए उनके लिए यह सूत नहीं है तो यह देखिए इसके चोडाई में यह काम किया हुआ है मतलब पल्लू के तरफ नीचे के तरफ यह काम है लंबाई में प्लेन है इसमें कुछ काम नहीं किया गया है और यह जो चोडाई में काम किया गया है दिट्टो वही काम है जो गले के पास किय गया था जो कुर्ते के गले के पास किया गया है तो अगर आपको शिफॉन जॉर्जेट ये सब दुपट्टा नहीं चाहिए तो आप इस सूट को लीजिए बहुत सॉफ्ट कपड़ा है बहुत अच्छा कपड़ा है आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं बहुत सही सूट है ये अ उसको मैं पांच में से तीन स्टार दूंगी और ये देख लीजिए आप बहुत अच्छा वर्क है ये ना निकलने वाला वर्क है तो आप देख सकते हैं कि आपको ये लेना चाहिए कि नहीं और मैं तो कहूंगी कि अगर आप ऐसा दुपट्टा आपको फर्क नहीं पढ़ ये रिव्यू पसंद आया हुए तो हमारे चैनल को करें और सब्सक्राइब करें और अगर आपको किसी प्रोड़क का रिव्यू चाहिए हो देखना हो तो आप हमें कमेंट करके बोल सकते हैं हम उस प्रोड़क को मंगाएंगे रिव्यू करेंगे और आपको जानकारी करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यावाद करें। दोनों मेंसे मटेरियल को मैं दूंगी पाँच में से तीन और इसको दूंगी पाँच में से चार। तो अगर आप चाहे तो इसको मगा सकते हैं बहुत अच्छा कपड़ा है हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्नेवाद नमस्का